पाकिस्तान और न्यूजिलैंड के बीच टेस्ट मैच में बाबर आजम की गैर मौजूदगी में कप्तान बन बैठे सरफराज नजब केन विलियमसन की दो बार स्टंपिंग मिस और कई कैज ड्रॉप करने सहित कई गलतियां करी तब उसकी भरपाई करने के लिए उन्होंने धोनी के अंदाज में कुछ ऐसा करने की कोशिश करी कि उनका मजाग की बन गया धोनी क्रिकेट की दुनिया में एक नाम है मैदान पर उनके सामने अमपायर को भी अपने फैसले बदलने पड़ जाते थे तब ही तो DRS का मतलब decision review system नहीं बलकि धोनी review system कहा जाता है शायद त तो अपना ही मजाग बनवा लिया दरसल कई बार असफल होने के बाद सरफराज अपनी गल्तियां सुदारने को इतने उत्तावले दिखाई दिये कि इन्होंने एक ऐसा DRS ले लिया जिससे बल्लेबास को तो कोई नुकसान नहीं हुआ बलकि सरफराज अपनी टीम का एक DRS भी गवा बैठे जिससे कई मौकों पर DRS खतम हो जाने की वजह से बल्लेबास के आउट होने के बाद भी पाकिस्तान टीम कुछ ना कर पाई दोस्तों सरफराज जैसे खिलाडी के क्या आप ऐसी हरकत के उमीद करते हैं कमेंट करके जरूर बताएं और आगे की अनजानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले